नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Defence Officers Academy के एक और महत्वपूर्ण वीडियो पे। और जो आज का हमारा वीडियो है ये sainik school की e counselling प्रोसेस से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि e counselling की प्रक्रिया अब शुरू हो चुकी है। कुछ अड़चनों के बाद ये प्रक्रिया अभी कुछ समय के लिए एक्सटेंड हो चुकी है और कैसे इसमें आपने आगे बढ़ना है, कैसे आपने अपने स्कूल्स को सेलेक्ट करना है, उसमें किन बातों का ध्यान रखना है, उन सब जानकारी को हम आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। सबसे पहले तो हम ध्यान देते हैं कि हमारी जो e counselling की प्रक्रिया है वो कब से कब तक चलेगी। तो पहले ये फोर्टीन्थ ऑफ मार्च से शुरू हो गई थी, यानी कि रिज़ल्ट आने के तुरंत अगले दिन से ही, मगर क्योंकि सर्वर या साइट कहें उस पर दिक्कत आने की वजह से इसको फिर एक्सटेंड कर दिया गया और फिफ्टींथ ऑफ मार्च से लेकर के नाइनटीन्थ ऑफ मार्च तक ये प्रक्रिया पूरी होनी है, या कह सकते हैं कि round one of the e counselling should be completed between fifteen to nineteenth of March. यानी कि अभी से आप लोगों को इस कार्यक्रम में लग जाना है कि आपने e counselling को लेकर के जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उन्हें कंप्लीट करना है और उसके बाद अपनी सारी details, choices of Sainik school, ये सब कुछ उसमें फिल करनी है। और उसके बाद आप ये कैसे करेंगे वो एक दूसरा सवाल आपके सामने आता है। So how to do it, ये एक बड़ा सवाल है जो कि पेरेंट्स के सामने है कि e counselling की प्रक्रिया में हम जो स्टेप्स हैं उनको कैसे फॉलो करें। How to do it में दो हिस्से हो जाते हैं। एक तो है कि ये जो process with the help of the All India Sainik School website आपने करनी है, उसमें कुछ रजिस्ट्रेशन है, साइन इन है, वो सब कैसे करना है। और दूसरी है how to choose schools. अब जो जबकि आपके सामने आपका एक रिज़ल्ट है, आपका स्कोर कार्ड है, उसके बाद आपने स्कूल्स की कैसे एक लिस्ट तैयार करनी है, यानी कि ओवरऑल 10 मैक्सिमम स्कूल्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं ऑन अ प्रायोरिटी बेसिस, जिसमें टॉप से लेकर के बॉटम तक आपकी प्रायोरिटी रहती है, यानी कि पहले स्कूल को पहली प्रायोरिटी, दूसरे को दूसरी प्रायोरिटी, इस लिहाज से उन्हें कैसे सेलेक्ट करना है उसको लेकर के भी बात होगी। तो दो चीज़ें हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये जो प्रोसेस है आपकी e counselling की, इसमें आपको करना क्या है। सबसे पहले आपको वेबसाइट पे जाना है, All India Sainik School admission counselling की वेबसाइट है, आप P E S A dot N C O G dot G O V dot in इस वेबसाइट पर जाएंगे तो किस तरीके का कुछ इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखेगा। अब इसमें दो चीज़ें होती हैं। एक, कुछ लोगों ने पहले से रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो उन्हें डायरेक्ट साइन इन करना है, और जिन लोगों ने नहीं किया है रजिस्ट्रेशन तो उन्हें न्यू रजिस्ट्रेशन इस टैब पर क्लिक करना है। जब आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर टिक करेंगे या फिर क्लिक करेंगे, उसके बाद इस तरीके का आपको एक इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपसे क्या मांगा जा रहा है, यहाँ से आपका All India Sainik School entrance examination का एप्लीकेशन नंबर मांगा जा रहा है। तो यहाँ पर आप अपना एप्लीकेशन नंबर डालेंगे और उसे वेरीफाई बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर ये इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर जिन लोगों ने ऑलरेडी ईमेल आईडी दी है उनकी ईमेल आईडी आ जाएगी, एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा, ऑलरेडी जिन लोगों का रजिस्टर्ड है मोबाइल नंबर वो भी यहाँ पर आ जाएगा। और इन सब चीज़ों के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर चेक करना है कि क्या वो सही नंबर है या नहीं। आपको अपनी ईमेल आईडी चेक करनी है क्या सही आपकी ईमेल आईडी है या नहीं, और एप्लीकेशन नंबर तो आप वेरीफाई कर ही देंगे। इन सब चीज़ों को कर लेने के बाद आपको सेंड ओटीपी इसको क्लिक करना है और इसके बाद आपके उस मोबाइल नंबर पे जो यहाँ पर रजिस्टर्ड है एक ओटीपी आएगा जो कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर दोनों ही जगह जो कि रजिस्टर्ड हैं with A I double S double E, ये ओटीपी आ जाएगा। इस ओटीपी को आपने यहाँ पर एंटर करना है जो भी आपका फ़ोन में आएगा। Then verify OTP करने के बाद आपकी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। ओके, तो इस तरीके से रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद आप दोबारा से होम स्क्रीन पर आएंगे और वहाँ पर साइन इन का बटन दबाएंगे, जो कि आपको हमने पहले भी दिखाया था। तो अब यहाँ पर आपको साइन इन करना है because you have generated the OTP। अच्छा, ओटीपी जब जनरेट आप करते हैं तो वहाँ पर आपको पासवर्ड बनाने के लिए भी दिया जाता है, जिसमें आपसे कहा जाएगा कि एक पासवर्ड बनाइए जो कि अल्फा न्यूमेरिक हो। तो आपको कुछ ऐसा पासवर्ड बनाना है जिसमें एक कैपिटल लेटर भी आए, उसमें आपको स्मॉल लेटर भी देने हैं, उसमें आपको न्यूमरल्स भी देने हैं और उसमें आपको स्पेशल कैरेक्टर्स भी देने हैं। अब ये सब क्या होते हैं, एक तरीके से कुछ लोगों को पता होगा, लेकिन जिन्हें जानकारी नहीं है तो आप ऐसा बना सकते हैं कि एक कैपिटल लेटर दे दीजिए एक्स, स्मॉल लेटर वाई या जी, स्मॉल लेटर हो गए। उसके बाद न्यूमरल्स में आप वन टू थ्री कोई भी न्यूमरल बना दीजिए जो आप याद करने लायक रखें, और स्पेशल कैरेक्टर में star, hash, at the rate इस तरीके के कुछ होते हैं। आगे पीछे कहीं पे भी आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। कई लोग अपना नाम लिख लेते हैं जिसमें पहला वर्ड कैपिटल से होता है, उसके बाद स्टार या एट the rate जैसा कोई स्पेशल कैरेक्टर बना देते हैं, और उसके बाद वन टू थ्री या कोई अपनी डेट ऑफ बर्थ या ऐसा कोई नंबर जो उन्हें याद रहे उसका यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं। जब आप अपने मोबाइल पे आए हुए ओटीपी से जब ओटीपी वेरिफिकेशन करेंगे, उसी समय आपसे कहा जाएगा कि आप एक पासवर्ड जनरेट कीजिए। तब आपको इस तरीके का एक पासवर्ड बनाना है। वहाँ पर आएगा कंफर्म पासवर्ड, री एंटर्ड पासवर्ड, दो बार आपको पासवर्ड डालना है और ध्यान रखना है कि आप सही पासवर्ड डालें। ये सब कर लेने के बाद आप वापस आएंगे इसी पेज पे और यहाँ पर आपको फिर साइन इन करना है। And when you sign in to the page, तब आपकी एक डिटेल जो होगी वो वहाँ पर भरनी पड़ेगी, जैसे कि अभी अभी आपने जो पासवर्ड बनाया था उसका वहाँ पर यूज़ करना होगा। यूज़र नेम में आपने अपना एप्लीकेशन नंबर डाल देना है फिर से। So application number is very much important in this process.
यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, पासवर्ड आपने अभी अभी बनाया था, जो भी X Y Z alpha numeric जो भी करेक्टर्स हैं उनके आधार पर, और फिर ये कैप्चा कोड जो कि यहाँ पर अभी दिया हुआ है N X Y U Q, इस तरीके का ये आपको डालना है। इन सब चीज़ों को फिल इन करने के बाद you have to sign in. अब ये जब हम कर रहे थे तो उस समय सर्वर डाउन चल रहा था, तो आगे की जो प्रोसेस है मैं आपको बता देता हूँ। आगे आपका एक पेज खुलेगा एक तरीके का, और उसमें यहाँ पर ऐसे आपकी कुछ डिटेल्स दी होंगी, जैसे कि नेम है, फादर्स नेम है, और email ID, mobile number, etcetera etcetera. और यहाँ पर कहीं पर दिया होगा क्वालिफाइड फॉर sainik school या जो भी है, ठीक है। ये आपकी पूरी यहाँ पर डिटेल इस तरीके से खुलेंगी, ऐसा कुछ वहाँ पर इंटरफेस आएगा। इन सब चीज़ों को देखने के बाद आपको एक तरीके से कंफर्म करना है कि this details are given जो कि आप ही की हैं और उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जब आप ये सब पेज खोल करके देख रहे होंगे तो यहीं पर साइड में जब आप यहाँ से ऐसे टैप करेंगे तो एक पूरा का पूरा यहाँ पर लिस्ट खुल जाएगी, जिसमें एक जगह पर आपको e counselling से रिलेटेड बात लिखी हुई मिलेगी। आपको उस पर क्लिक करना है। e counselling प्रोसेस से जुड़ी हुई जानकारी यहाँ पर होगी, उसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका एक और नया इंटरफेस खुल जाएगा। बहुत आसान है, यहाँ पर जो भी शायद दिक्कत आएगी, वैसे तो आजकल सभी लोग इन सब चीज़ों के काफ़ी यूज टू रहते हैं, हैबिचुअल रहते हैं, लेकिन फिर भी कई लोग होते हैं जिन लोगों ने इस इस तरीके से कभी प्रोसेसेस कही नहीं होती, उनके लिए जानकारी देनी बहुत ज़रूरी है। तो इतनी सारी प्रोसेस सिर्फ यहाँ पर जटिलता जो आती पेरेंट्स के सामने वो पासवर्ड जनरेशन को लेकर के ही है, जिसमें आपको ओटीपी के थ्रू पहले मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन या फिर उसका वेरिफिकेशन करना है और फिर ओटीपी के माध्यम से पासवर्ड जनरेट करना है। After the generation of password जब आप साइन इन करते हैं और आपका पूरा डिटेल देखने को मिलता है तो आप अपने लेफ्ट कॉर्नर से स्वाइप करेंगे तो आपको एक ब्लू कलर का इंटरफेस दिखा हुआ दिखेगा, जिसमें बहुत सारे टैब बने होंगे, जिनमें बहुत सारी बातें लिखी होंगी। उसमें आपको e counselling प्रोसेस वाली जो टैब है उसको क्लिक करना है। जैसे ही आप उसको क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा, जिसमें आपका एप्लीकेशन नंबर दिया गया होगा और यहाँ पर एक ब्लैंक स्पॉट होगा और एक नीचे एरो का निशान बना होगा। जब आप इस एरो के निशान को क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई लिस्ट खुल जाएगी पूरी, जिसमें सारे सैनिक स्कूलों की जानकारी या उनका नाम लिखा हुआ होगा। इसको आप यहाँ से ऊपर या नीचे कर सकते हैं और पूरे 33 सैनिक स्कूल्स आपके सामने आ जाएंगे। इन्हीं sainik school से आपने कोई एक sainik school जो आपको चाहिए, यानी कि जिसमें आपको एडमिशन लेना है, उसको क्लिक करना है तो उसकी डिटेल यहाँ पर आ जाएंगी और आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो एक sainik school आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया फर्स्ट प्रायोरिटी में। इसी तरीके से ये टैब बना रहेगा और ये धीरे धीरे नीचे जाता रहेगा। यहाँ पर से sainik school आप सेलेक्ट करते रहेंगे और एक के बाद एक के बाद एक टोटल दस SAINIK SCHOOL आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि जिसको आपने पहले नंबर की वरीयता वरीयता दी है या प्रायोरिटी दी है, वो SAINIK SCHOOL आपका फर्स्ट प्रायोरिटी है। ऐसे ही आपने जिसको दसवें नंबर पर रखा है वो आपकी आखिरी प्रायोरिटी है। इसमें ये ज़रूरी नहीं है कि आप लोग टोटल टेन SAINIK SCHOOL भर लें। कुछ बच्चे एक, दो या तीन ही SAINIK SCHOOL भी भरते हैं, कुछ बच्चे चार, पाँच, छः तक जाते हैं और कुछ सारे ही SAINIK SCHOOL भरते हैं, यानी कि दस तक। मेरा आपको सुझाव है कि आप दस के दस SAINIK SCHOOL ज़रूर भर लें और कौन सा SAINIK SCHOOL आपको चाहिए, किस SAINIK SCHOOL में आपको एडमिशन लेना है, उसको लेकर के भी अभी हम आगे बात करेंगे। इस तरीके से जब आप ये सब कुछ कर लेते हैं, यानी कि सारे SAINIK SCHOOL की प्रोसेस जो आप पूरी कर लेते हैं, दस के दस का नाम दे देते हैं, तो सबसे नीचे आपको लॉक द प्रोसेस ऐसा एक ग्रीन कलर का, हरे रंग का टैब दिखेगा, उसको आप क्लिक करेंगे तो आपने अपनी प्रायोरिटीज़, अपनी वरीयताएं, सारे दस स्कूल्स की लिस्ट दे दी हैं और अब आपको इंतज़ार करना है कि कौन से स्कूल में आपके बच्चे का एडमिशन होता है। और ये सारी चीज़ें पेरेंट्स ने करनी पड़ेंगी, because बच्चों के लिए थोड़ा सा अभी इतना ज़्यादा वो हैंडल नहीं कर पाएंगे ये कौन से SAINIK SCHOOL को भरना है कौन से नहीं। तो ये बात थी प्रोसेस को लेकर के जो कि आपने करनी है और I think जल्द से जल्द करनी है। कई सारे पेरेंट्स ने शायद ये कर भी ली होंगी। मैं ये वीडियो ख़ास तौर पर आखिरी मौके पे उन पेरेंट्स के लिए बना रहा हूँ जिन्हें शायद अभी तक ये बात समझ में नहीं आई है कि 15 टू 19 के बीच में ही ये प्रोसेस करनी है और वो जल्दीबाजी में कुछ चीज़ें देख रहे हैं, उनको एक आसानी से प्रोसेस से कैसे गो थ्रू होना है वो हमने समझाना है, इसलिए वीडियो बनाया गया है। अगला जो महत्वपूर्ण सवाल था वो था कि how to choose Sainik school. देखिए, आप पासवर्ड जनरेट कर लेंगे, it is not a big deal, आप साइन इन भी कर लेंगे, लेकिन अल्टीमेटली आपको जो सेलेक्ट करने होंगे वहाँ पर वो होंगे उन लिस्ट ऑफ SAINIK स्कूल्स में से अपनी पसंद के SAINIK SCHOOL या उनकी प्रायोरिटी। ये काम सबसे ज़्यादा जो झारूपन का है, इसमें आपको सबसे ज़्यादा अपना समय नष्ट करना पड़ेगा। देखिए, कोई भी जो पेरेंट्स होते हैं उनकी नज़र में वन टू थ्री कुछ SAINIK SCHOOL तो रहते ही हैं। अगर आप SAINIK SCHOOL के एंट्रेंस एग्ज़ाम दे रहे हैं, आप उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको पता होगा कि जितने भी SAINIK SCHOOL हमें हैं हमारे पूरे देश में, मैं कहना चाहूँगा कि न्यू सैनिक स्कूल्स को छोड़ दें तो जो थर्टी थ्री सैनिक स्कूल्स हैं उनमें से आपने अपनी वरीयता या अपनी प्रायोरिटी डिसाइड कर रखी होगी कि कुछ ना कुछ सैनिक स्कूल्स आपने शॉर्ट लिस्ट किए होंगे जिनको आप टॉप फाइव या टॉप थ्री में रखते हैं। बात यहाँ पर यह है कि मान लीजिए आपने कोई X Y Z Sainik school top priority पर रखा है, कोई A B C Sainik school second priority पर रखा है और कोई क ख ग SAINIK SCHOOL थर्ड प्रायोरिटी पे लिखा है। मैं यहाँ पर किसी खास SAINIK SCHOOL का नाम नहीं लूँगा because आपकी अपनी चॉइसेस और अपने स्कोर की यहाँ पर ज़्यादा वैल्यू है। तो मान लीजिए आपने इनको किसी टॉप थ्री प्रायोरिटी पर रखा है, लेकिन जो आपका स्कोर है वो उस लिहाज से नहीं है कि इन स्कूल्स में आपकी जो मेरिट है उसमें सिलेक्शन के चांसेस हों। तो फिर आपको क्या करना है, तो यहाँ पर आप हमारा जो वीडियो है, देखिए दो वीडियो की बात मैं यहाँ पर करूँगा। एक तो है इसमें हमने सबसे पहले e counselling की संपूर्ण जानकारी से रिलेटेड एक वीडियो बनाया हुआ है बहुत पहले, तो आपको वो ज़रूर देखना है। फिर आपको देखना है sainik school की कट ऑफ क्या रहेगी, ये वाला वीडियो। इन दोनों वीडियो में जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो देखिए इस तरह से हैं कि कट ऑफ के आसपास अगर आपका बच्चा स्कोर कर रहा है, यानी कि अगर उसकी सिक्स्थ क्लास में 250 प्लस माइनस फाइव के आसपास स्कोरिंग है, अगर वो इतने मार्क्स लेकर के आ रहा है, और ये क्लास सिक्स्थ की बात कर रहा हूँ मैं, इसी तरीके से क्लास नाइन्थ के लिए भी हमने कट ऑफ बताई है, तब आप अपनी पसंदीदा जो प्रायोरिटी है वो भर सकते हैं। लेकिन अगर आपके बच्चे का स्कोर आउट ऑफ 300 मान लीजिए 215 इसे 220 के आसपास आता है, तो आपको थोड़ा सा प्रिकॉशन बरतने की ज़रूरत है। किस तरीके की सावधानी आपने बरतनी है, खासतौर पर जिनके कम स्कोर है उन्होंने, और जिनके ज़्यादा स्कोर हैं उन्होंने भी कोई मिस एडवेंचर नहीं करना है इसमें। सबसे पहले तो आपकी जो टॉप प्रायोरिटी है वो ज़रूर भर लीजिएगा अगर आपके स्कोर अच्छे आ रहे हैं तो। तो जो आपने निर्धारित किया था उसी स्कूल में आप एडमिशन लेने के लिए ट्राई करेंगे। लेकिन अगर आपका स्कोर अच्छा नहीं आ रहा है तो आप किसी ऐसे स्कूल को अपनी टॉप प्रायोरिटी मत दीजिएगा जहां पर हो सकता है कि एडमिशन के चांसेस कम हों। दूसरी बात है जो सबसे ज़्यादा आपने ध्यान में रखनी है वो है होम और अदर। ये जो कैटेगरी है इसमें आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आप होम वाले जो स्कूल्स हैं उनको सबसे पहले कंसीडर करें, क्योंकि वहाँ ज़्यादा चांसेस हैं आपके सिलेक्शन के। ये खास तौर पर उन बच्चों के लिए है जिनके स्कोर कम आ रहे हैं। तो अपने होम स्कूल में आपको कम कंपटीशन फेस करना पड़ता है इन कंपैरिजन टू आप किसी अदर स्कूल में अगर एडमिशन के लिए अपने पहली प्रायोरिटी पर उसे डालते हैं। तो जिन बच्चों के स्कोर कम हैं उन्हें अपने होम स्टेट में मौजूद sainik school को सबसे पहले कंसीडर करना है और उसके बाद अदर स्टेट्स में उन स्कूल्स को कंसीडर करना है जहां नंबर ऑफ वैकेंसीज आपको, या कह सकते हो कि नंबर ऑफ सीट्स आपको कमोबेश ज़्यादा दिखती हैं। यहाँ पर वो नॉर्थ ईस्ट के भी स्कूल हो सकते हैं, वो साउथ का कोई स्कूल हो सकता है, वो कोई बिहार, यूपी, इस तरीके से भी स्कूल्स हो सकते हैं। अदर अगर आप कंसीडर कर रहे हैं तो आप ध्यान रखिएगा, या तो आपका स्कोर बहुत अच्छा हो तब आप अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से जो आपको बेस्ट लगते हैं स्कूल वहाँ उनको प्रायोरिटी में पहले रखिए। अगर आपका स्कोर बहुत कम है या थोड़ा कम है, जो कि 250, 230, 240 के आसपास है, तो आप उन स्कूल्स को कंसीडर कीजिए जो स्कूल अदर में ज़्यादा सीट देते हैं, और जिनका बहुत ही लो है उन्होंने उन्होंने तो सीधे सीधे सीट्स के बेसिस पर ही देखना है, क्योंकि अगर किसी sainik school में एक ही सीट है, जैसे कि क्लास नाइन्थ को लेकर के है, कई सारे सैनिक स्कूल्स में एक सीट अवेलेबल है, तो आप वहाँ अदर स्टेट के तौर पर एडवांटेज नहीं ले पाएंगे, because एक सीट के लिए बहुत ज़्यादा कंपटीशन होगा। सारे के सारे जितने भी भारत के अलग अलग राज्यों से आने वाले कैंडिडेट्स हैं, हो सकता है वो सभी वहाँ फाइट करें या कहीं ना कहीं प्रायोरिटी में उन्होंने उसको रखा होगा। तो क्या करना है आपको, जिनके स्कोर कम है उन्होंने नंबर ऑफ सीट्स के आधार पर शॉर्टलिस्ट करने हैं स्कूल। और कैसे आप डिसाइड करेंगे नंबर ऑफ सीट्स, तो हमारे e counselling वाले वीडियो में भी हमने इसकी जानकारी दी थी और आज भी आपके सामने इस स्कूल की जो मैट्रिक है इसको रख रहे हैं। ये है tentative list of vacancies for class sixth Sainik school for the academic year 2024-25। और यहाँ पर सारे के सारे स्कूल्स की लिस्ट है। देखिए जैसे अमरावती नगरम में होम कैडर या सॉरी जो होम से स्टेट वाले जो बच्चे हैं उनके लिए एससी कैटेगरीज में टेन सीट्स हैं और वहीं इसमें ये बॉयज़ को लेकर के और अदर स्टेट्स में फाइव सीट्स हैं। तो जो अमरावती नगर या फिर आंध्रा के ही बच्चे हैं वो इसमें एससी कैटेगरी में अच्छे से फाइट कर सकते हैं, जबकि कोई बाहर से आने वाले बच्चे के लिए half of the seats available है। लेकिन अगर आप यहाँ देखेंगे आप गर्ल्स के लेवल पे तो एक एक सीट अवेलेबल है। और कई सारे स्कूल्स ऐसे हैं जहाँ पर देखिए ओबीसी में गर्ल्स को लेकर के ज़ीरो सीट्स हैं, एससी में गर्ल्स को लेकर के ज़ीरो सीट्स हैं और ये ईस्ट सियांग वाले स्कूल हैं, इनको आपने बिल्कुल भी नहीं फिल करना है because यहाँ सीट्स हैं ही नहीं। और जहाँ एक एक सीट्स हैं उनमें से कम से कम आपने, जैसे यहाँ दो सीट्स हैं तो जनरल के लिए सबसे पहले देखिए तीन सीट्स, दो सीट्स, तीन सीट्स, ऐसे स्कूल्स को आपने शॉर्टलिस्ट करना है if you really want to get into the Sainik school. तो इस पूरी मैट्रिक का अध्ययन करना ज़रूरी है। इस मैट्रिक का अध्ययन आप कैसे करेंगे? सबसे पहले आपने इस मैट्रिक में ध्यान देना है कि आपकी कैटेगरी कौन सी है और दूसरी चीज़ आपका स्कोर कितना है और तीसरी चीज़ आपका स्टेट कौन सा है। इन तीन बातों को ध्यान में रखते हुए देखिएगा। तो मान लीजिए अगर आप उत्तर प्रदेश से आते हैं तो आप यूपी के स्कूल्स को देखिए सबसे पहले और अपनी कैटेगरी में number of seats find out कीजिए और अब अपने स्कोर जो कि 200 प्लस होना ज़रूरी है, मुझे लगता है ऐसा, हालांकि कुछ लोगों के केस में 200 से नीचे में भी अगर सिलेक्शन हो जाता है वो राउंड थ्री राउंड फोर की बात है। आपकी कैटेगरी में आपके होम स्टेट में कितनी सीट्स अवेलेबल हैं उसको देखने के बाद आपकी ही कैटेगरी में अदर स्टेट्स में जहां आप चाहते हैं बच्चे का एडमिशन कराना वहां कितनी सीट्स अवेलेबल हैं ये देख लेने के बाद ही एक लिस्ट रफ, एक ड्राफ्ट बनाइए, जल्द से जल्द आज ही बना लीजिए और फिर e counselling की प्रोसेस में उसी के आधार पर स्कूल को प्रायोरिटाइज कीजिए। यहाँ पर क्लास नाइन्थ वालों के लिए और ज़्यादा मुश्किल ये टास्क होने वाला है because class ninth में अगर आप देखेंगे तो जो क्लास नाइन्थ के sainik school की जो लिस्ट है इसमें बहुत सारे ज़ीरो आपको देखने को मिलते हैं।
तो ये स्कूल अपने आप ही बाहर हो जाते हैं। या एक गर्ल्स के लिए एक डिसएडवांटेजियस पोजीशन है because girls के लिए बहुत कम सीट्स इसमें अवेलेबल हैं। लेकिन बॉयज़ के लिए भी यहाँ पर कई जगह पर कई कैटेगरी में आपको होम हो या अदर हो ज़ीरो ज़ीरो देखने को मिलता है। तो इन सब स्कूल्स की मैट्रिक और इन सभी चीज़ों को कंसीडर करते हुए आपने प्रायोरिटी वाइज दस लिस्ट बनानी है दस स्कूलों की, तब जा कर के आपको e counselling की प्रोसेस में उसे फिल करना है और ये काम आपको एक या दो दिन में नहीं बल्कि आज और अभी करना है। यानी कि जब भी आप वीडियो देख रहे हैं इसके तुरंत बाद आपको ये जो पूरी प्रोसेस है इसको कर लेना है। सबसे पहले तो आपने रजिस्ट्रेशन, साइन इन और उन सब चीज़ों को देखना है, ठीक है। इसके अलावा मैं कुछ पेरेंट्स को बता दूं, जैसे कि हमारे पास क्वेरीज आ रही थी कि आप हमारे बच्चे के लिए इसको फिल कर दीजिए, तो it would be not be possible for us to fill all students data. उसके साथ ही साथ आपको ये भी पता है कि कुछ ओटीपी रिलेटेड भी रिक्वायरमेंट है, वो भी हम नहीं दे सकते because हर एक बच्चे को फ़ोन करना और ये सब कुछ संभव नहीं है। आप लोगों को खुद इस चीज़ को करना होगा कि प्रोसेस ज़्यादा मुश्किल नहीं है। साइन इन और ओटीपी वाली जो चीज़ है वो तो आप घर बैठे कर सकते हैं। हाँ, थोड़ी सी जो चीज़ आपको देखनी है जिसमें थोड़ा अध्ययन करना है वो भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आप इतनी बड़ी लिस्ट देख करके विचलित ना हो। आपको सिर्फ एक तो स्टेट और स्कूल इन चीज़ों को ध्यान में रखना है और दूसरा अपनी कैटेगरी में लिस्ट देखनी है। बॉयज़ हैं तो होम में ऐसा है, अदर में ऐसा है, इन सब चीज़ों को देख करके एक ठीक ठाक दस स्कूलों की लिस्ट बना लेनी है अपने स्कोर को ध्यान में रखते हुए। और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको शायद बहुत समय लगे तो एक घंटा लगेगा और उसके बाद आपको उसको फिल कर देना है, जो कि e counselling की प्रोसेस में आपने करना होगा। ये सारी की चीज़, सारी चीज़ें आप बैठ करके कर सकते हैं। इस चीज़ को मैं आपके सामने लाया ही इसलिए हूँ ताकि आप एक बार फिर से देख लीजिए नंबर ऑफ़ सीट्स कहाँ कितनी है। This is the first slide और इसका स्क्रीनशॉट चाहें तो ले लीजिए। उसके बाद ये दूसरी स्लाइड है और ये क्लास सिक्स्थ के लिए है। यहाँ पर देखिए, यहाँ से इस तरफ की सीटें बॉयज़ के लिए है, यहाँ से इस तरफ की सीटें गर्ल्स के लिए है। ये होम, यहाँ से इस तरफ होम स्टेट, यानी कि अगर ये कोडागू है तो ये होम स्टेट होगा, मैनपुरी है तो ये यूपी के होम स्टेट वाली है बॉयज़ के लिए। इसी तरीके से ये गर्ल्स के लिए होम स्टेट है, इसको आप रीड कर लीजिएगा। सिक्स क्लास के बाद ये आता है क्लास नाइन्थ का, इसको ज़रूर देखिएगा। बिना ऐसे देखे आप अगर प्रायोरिटी फिल करेंगे तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आप गंवा सकते हैं। और इस नाइन्थ क्लास के लिए ही फिर आपको एक और स्लाइड यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इस तरीके से ये जो पूरी मैट्रिक है इसका अध्ययन करने के बाद और अपनी चॉइसेस और जो आपकी खुद की अपनी डिमांड रहती है कि भाई इस sainik school में एडमिशन लेना है, उसको और अपने स्कोर को, इन तमाम चीज़ों को कंपेयर करने के बाद ही आपने अपनी प्रायोरिटी भरेंगे। It is just a guidance for you. और मुझे लगता है आपको ये बात समझ में आई होगी कि किस तरीके से e counselling की प्रोसेस में आपने प्रायोरिटी वाइज स्कूलों को भरना है, क्योंकि साइन इन करने की और ओटीपी वाली जो प्रोसेस है उसको आप शायद कर ही चुके होंगे। But this is the complete information regarding that. और ये आपको जल्द से जल्द करना है because अब दिन बचा नहीं है, मेरे ख्याल से कल ही कल का दिन आपके पास रहेगा।
इसके अलावा अगर आपकी कुछ और भी क्वेरीज हों तो जल्द से जल्द हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और फिर से अगर कुछ ज़रूरी बातें आपके साथ शेयर करनी होंगी तो हम ज़रूर करेंगे। और बेफिक्र रहिए, this is the round one of the e counselling process. अभी एक दो राउंड और चलेंगे और आप अपनी प्रायोरिटी वाइज वेट कीजिएगा। अगर आपका स्कोर बहुत कम है तो पहले राउंड में मुश्किल है एक तरीके से सिलेक्शन, लेकिन राउंड टू राउंड थ्री तक जाते जाते अल्टीमेटली आपका सिलेक्शन हो ही जाएगा। और यहाँ पर हम बात सिर्फ 33 न्यू sainik स्कूल्स की, सॉरी 33 sainik स्कूल्स की कर रहे हैं। न्यू sainik स्कूल्स में अल्टीमेटली एडमिशन हो ही जाता है, but we are not considering those schools right now. तो ये थी e counselling से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण जानकारी और उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अभी तुरंत इस प्रक्रिया में लग जाएं और जो बातें कही हैं उन्हें ध्यान से फॉलो कीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए all the best, take care and bye bye.